नमस्कार, live cities में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति झा। बिहार में Professor बनने वाले लोगों के लिए योग्यता जो है वो निर्धारित की गई है। जी हाँ, बता दें आपको कि Raj Bhawan की तरफ से अधिसूचना जारी किया गया है और उस अधिसूचना में ये साफ तौर से कहा गया है कि बिहार में जो लोग Professor बनते हैं आखिर उनमें क्या कुछ Qualification होनी चाहिए, क्या योग्यता होनी चाहिए और इसी के साथ उन्हें पढ़ाने का अनुभव जो है वो क्या कुछ होना चाहिए। जी हाँ, जिस तरीके से ये योग्यता निर्धारित की गई है इससे जो बिहार के छात्र हैं जो आगे बन चलकर Professor बनने वाले हैं उनके लिए थोड़ी बहुत सहूलियत ज़रूर हो जाएगी। जी हाँ, बता दें आपको कि Raj Bhawan ने अधिसूचना जारी कर Professor पद पर नियुक्ति के लिए आवेदन करने के अनुभव जो है वो पात्रता स्पष्ट कर दी है। इसको लेकर अधिसूचना के मुताबिक Professor पद पर आवेदन के लिए अब आवेदक को एसोसिएट Professor के रूप में पाँच साल का अनुभव अथवा रीडर सिलेक्शन ग्रेड लेक्चरर के रूप में कम से कम आठ साल सेवा का अनुभव होना जरूरी होगा। यह मौलिक रूप से अनिवार्य माना जाएगा। वहीं आपको बता दें कि Raj Bhawan की तरफ से जो अधिसूचना जारी की गई है उसके तरफ से बता दें तो उसमें साफ कह दिया गया है कि एसोसिएट Professor के लिए सिलेक्शन ग्रेड लेक्चरर को पीएचडी डिग्री होना अनिवार्य होगा। इस संबंध में पटना विश्वविद्यालय के कुलपति को भी अवगत करा दिया गया है। दरअसल ये मामला जो है वो कैरियर एडवांसमेंट स्कीम का है, जिसे कुछ ही दिन पहले पटना विश्वविद्यालय ने मान्य किया है। यूजीसी के अध्यक्ष साफ तौर से इस पर बताया कि नए नियमों के तहत किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट Professor बनने के लिए पीएचडी अनिवार्य नहीं होंगे। इसके लिए अब सिर्फ यूजीसी की जो Qualification होती है वो क्वालिफाई करना ही प्राप्त माना जाएगा। इससे पहले यूनिवर्सिटी में पढ़ाने के लिए पहले पीएचडी की जो डिग्री थी वो अनिवार्य थी, लेकिन अब नए नियमों से ये जो छात्र हैं उनको काफ़ी ज़्यादा राहत मिलेगी। साफ तौर से यह भी आपको बता दें कि यूजीसी की ओर से पीएचडी कोर्स को लेकर नए नियम लागू किए गए। ये नए नियम में पीएचडी के लिए अधिकतम छह साल का समय जो है वो दिया गया है। उम्मीदवारों को री रजिस्ट्रेशन के जरिए ज़्यादा से ज़्यादा दो साल का और समय दिया जाएगा। नए नियम के तहत ऑनलाइन या डिस्टेंस लर्निंग से पीएचडी करने पर रोक लगा दी गई है। इससे पहले भी थीसिस जमा कराने से पहले शोधार्थी को कम से कम दो शोध पत्र छपवाना पड़ते थे और नए नियमों में रिसर्च की प्रक्रिया के दौरान दो रिसर्च पेपर छपवाने की जो अनिवार्यता थी वो खत्म कर दी गई है। तो देखिए, इस तरीके से जो छात्र बिहार में Professor बनने बनना चाह रहे थे और इसी को लेकर बता दें आपको कि ये Raj Bhawan की तरफ से नए नियम जो है वो बनाए गए हैं कि आखिर बिहार में जो लोग Professor बनेंगे तो उन्हें क्या-क्या करना होगा, उसके लिए नए नियम की जो अधिसूचना है वो जारी की गई है। तो फिलहाल इस वीडियो में आज बस इतना ही। बाकी की खबरों के लिए देखते रहिए live cities. धन्यवाद।